नमस्कार, आप देख रहे हैं nation one Facebook live. आज हमारे साथ Facebook लाइव में एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जिसने मुहिम चलाई है uttakhand निजी स्कूलों में फीस बढ़ती का जो मामला चल रहा है, लगातार वो अभिभावकों की मांग राज्य सरकार और केंद्र सरकार तक पहुंचाते रहे हैं। अभी नई क्या चीजें अभी फीस एक्ट में चल रही है उसको लेकर के हम बात कर रहे हैं कुंवर जपेंद्र साहब से। जपेंद्र साहब, बहुत स्वागत है आपके nation one में।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
सर, एक ऐसा मामला जो लगातार बढ़ता जा रहा है, अभिभावक कहीं ना कहीं परेशान होते नजर आ रहे हैं। पूरे राज्य सरकार ने जो फैसला अभी सुनाया है निजी स्कूलों के हक में कहीं ना कहीं बात कही गई है, क्या है पूरा मामला सर?
देखिए, जैसा हम सबकी अभी जानकारी में है कि अभी हम लोगों ने इस नए आदेश के आते ही शिक्षा सचिव ने जो नया एक आदेश पारित किया उसका विरोध करा, और उसका वो विरोध करना इसलिए भी जरूरी था कि लड़ाई जहां से शुरू हुई थी, हाई कोर्ट ने इतना अच्छा निर्णय दिया, उसमें राज्य सरकार के पास एक बहुत अच्छा मौका था फीस एक्ट बनाने का और अपनी शिक्षा नीति में सुधार करने का।
जी जी।
तो जो सुधार नहीं हो पाया और दोबारा से उसी तरह से एक प्राइवेट शिक्षा तंत्र को संरक्षण देने का काम और लोगों को लूटने की छूट देने का काम जिस तरह से दोबारा किया गया है, तो डेफिनेटली ये बहुत एक निंदनीय काम हुआ है और इसका uttakhand के लाखों अभिभावक विरोध कर रहे हैं और लोगों के मन में एक बहुत बड़ा इसे लेके गुस्सा भी है, और जो निश्चित तौर पर उनका एक जायज गुस्सा है कि आप पूरी तरह से फिर स्कूलों को लूटने की छूट दे दी।
जी
आपने जो एक 3 महीने की फीस, जहां अन्य राज्य 3-3 महीने की फीस माफ कर रहे हैं और उसके बाद आगे उन्होंने सुधार बहुत अच्छे करे हैं, और आप उन्हें पूरी तरह से लूटने की छूट दे रहे हो, और वो भी बड़ी बेशर्मी से जो है ये घोषणा करते फिर रहे हैं कि नहीं अब तो हमें राज्य सरकार ने कह दिया, हमें राज्य सरकार ने कह दिया।
जी
हमें ये नहीं समझ में आता कि राज्य सरकार जनता के लिए है या इस लूट तंत्र को बढ़ावा देने के लिए है।
जी।
बताएं।
सर, अभी 2 दिन पहले बात की जाए, आप धरने पर बैठे हैं, जो शासन आदेश मुख्य सचिव जो सचिव ने दिया है, शिक्षा सचिव मीनाक्षी सुंदरम का एक जो आदेश आया है उसमें कहीं ना कहीं आप उसके विरोध में धरने पर बैठे हैं, पूरा अभिभावक संघ धरने पर बैठा हुआ है, तो क्या हाईकोर्ट का जो आदेश था उसको मानने के लिए निजी स्कूल तैयार नहीं है?
देखिए, हाई कोर्ट के आदेश में साफ था कि आप लॉकडाउन में ऑनलाइन शिक्षा के नाम पर बच्चों से फीस लेने के लिए उन्हें बाध्य नहीं कर सकते, लेकिन जो नए आदेश में जिस तरह से फिर छूट दे दी, क्योंकि देखिए हाई कोर्ट ने नीति बनाने के लिए सरकार को कहा था, न्यायपालिका अपना काम करती है, न्यायपालिका ने न्याय दिया, न्यायपालिका का काम न्याय देना है, लेकिन जो विधायिका और कार्यपालिका का काम जनता के लिए नीति बनाना है, तो उस नीति में एक दोबारा फिर भारी चूक हुई है।
जी जी हम्म
और हमें यह नहीं समझ में आ रहा है कि पिछले 20 वर्षों से निरंतर शिक्षा के क्षेत्र में इस चूक के होने का कारण क्या है।
जी
ये चूक पहली बार नहीं हुई है, ये हर बार की तरह इस बार फिर चूक हुई है।
हम्म
तो कहीं ना कहीं ना कहीं ये अभिभावकों के मन में गुस्सा भी है और हमें अपनी सरकार से नाराजगी है और बहुत भारी नाराजगी है। ये कोई छोटा मुद्दा नहीं है और हमारा भी मन दुखी है। आज हम अपनी प्रदेश सरकार से दुखी हैं उनके इस काम को लेकर।
जी
हम माननीय मुख्यमंत्री जी से नाराज हैं। हम बहुत परेशानी महसूस कर रहे हैं कि ये हमारे 26 लाख अभिभावक और छात्र, उनके दिलों पे क्या बीत रही है।
जी
क्या ये फर्ज नहीं बनता था हमारे प्रदेश के मुखिया को कि वो इस पे निर्णय लें?
बिल्कुल
आज हमारे शिक्षा मंत्री क्या कर रहे हैं? आज हमारे जनप्रतिनिधि आज क्यों, अगर सरकार की तरफ से ये गलती हुई है तो इस गलती के ऊपर क्यों नहीं कोई बाहर आके बोल रहा है? क्यों नहीं कोई बाहर आके बोलने की हिम्मत जुटा पा रहा है? तो क्या सभी लोग हमारे राजनीति के क्षेत्र के सभी लोग क्या शिक्षा से जुड़े हुए हैं?
जी।
क्या वो शिक्षा के व्यापार से जुड़े हुए हैं? तो ये एक बहुत बड़ा सवाल है uttakhand की जनता के आगे। आज हमारा मन इस नए आदेश की वजह से दुखी है अपनी सरकार से।
कुंवर साहब, लगातार चाहे सरकार कांग्रेस की रही हो या सरकार भाजपा की हो, 20 साल हो गए राज्य गठन को लेकर, लेकिन एक fees act, proper fees act अभी तक नहीं बन पाया uttakhand शिक्षा को लेकर।
बहुत बड़ा सवाल है uttakhand की जनता का। हमें उम्मीद है कि हमारी सरकार इस पे निर्णय लेगी, हमारी सरकार प्राइवेट स्कूलों की मनमानी के खिलाफ कड़ा रुख अपनाएगी।
जी
लेकिन अफसोस कि आज हाई कोर्ट ने एक इतना अच्छा मौका दिया था कि एक अच्छी नीति बनाने के लिए, फीस एक्ट बनाने के लिए। आप फीस एक्ट की बात नहीं कर रहे हैं, आप शिक्षा नीति की बात नहीं कर रहे हैं, आप दूसरी तरफ प्राइवेट शिक्षा माफियाओं को खुली छूट की लूट दे के और इस तरह का दोबारा आदेश आना, ये सरकार की नाक के नीचे ये आदेश आया कैसे? क्यों नहीं किसी ने इसी का विरोध करा?
जी
आज हम लाखों भाजपा के कार्यकर्ता आज इस हरकत से दुखी हैं, हमारा मन दुखी है। आज उन लाखों अभिभावकों और उन बच्चों के दिलों पर क्या बीत रही है जो बार बार 20 साल से लगातार उन्हें चला जा रहा है। आज ये uttakhand की राजनीति में बहुत बड़ा सवाल बन के रह गया है।
बिल्कुल जी। जपेंद्र साहब, आप भाजपा के आप नेता हैं, तो क्या ऐसी क्या मजबूरियां रही हैं राज्य सरकार के सामने? क्या मजबूरी राज्य सरकार की है जो निजी स्कूल से, कहीं ना कहीं निजी स्कूल से अपना जो रिश्ता है वो खराब नहीं करना चाह रही कहीं से कहते हैं, हालांकि वो अभिभावकों के पक्ष में ये फैसला कोर्ट ने दिया है पहले, क्या राज्य सरकार अमल नहीं कर सकती?
ये आपको सवाल पूछना चाहिए, ये सवाल आपको माननीय मुख्यमंत्री जी से पूछना चाहिए, ये सवाल आपको माननीय शिक्षा मंत्री जी से पूछना चाहिए, ये सवाल आपको भाजपा के अन्य नेताओं से पूछना चाहिए, ताकि जनता के सामने सच निकल कर आए कि बार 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 ये छल क्यों हो रहा है, ये छल क्यों हो रहा है।
सबसे पूछेंगे सर अभी वो। जी
ये निश्चित तौर पर जो सवाल आप हमसे पूछ रहे हैं, हमारी जगह आप बारी बारी से सबको आप अपने चैनल में बिठाएं और उनसे पूछें कि ये जनता के साथ ये 20 सालों से अन्याय क्यों हो रहा है।
बिल्कुल, आप अभी बात कर रहे हैं, आप दोबारा, आपका मैं देख रहा आप धरने पर बैठे हो, आप बात कर रहे हैं दोबारा कोर्ट जाने की, क्या ऐसा फिर इस मसले पर कोर्ट जाने की तैयारी चल रही है?
जनता के हक हकूक की बात करने के लिए अगर जनता के साथ अन्याय हो रहा है और कहीं सरकार से चूक हुई है तो हमारे पास न्यायपालिका लोकतंत्र का चौथा स्तंभ है। हमारे पास अपने चौथे स्तंभ के पास जाकर न्याय की गुहार लगाने का रास्ता सुरक्षित है और हमें पूरी उम्मीद है कि न्यायपालिका फिर न्याय देगी।
जी
लेकिन बात न्यायपालिका की नहीं है, न्यायपालिका तक जाना क्यों पड़े? सरकार किस काम के लिए होती है?
जी
हमारे प्रदेश के मुखिया, हमारे मानने पर अपने मुखिया जी से भी निवेदन है कि आप इन लाखों बच्चों के, आप इन लाखों परिवारों के अभिभावक की भूमिका में हैं।
हम्म
आप मात्र और मात्र प्राइवेट स्कूलों के अभिभावक नहीं हैं, आप इस प्रदेश की जनता के अभिभावक हैं। उनके हक हकूक पर डाका डालने वालों के खिलाफ आपको कार्रवाई करनी पड़ेगी, आपको एक अच्छा फीस एक्ट लाना पड़ेगा, शिक्षा नीति में बदलाव लाने पड़ेंगे। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो निश्चित तौर पर आप मुख्यमंत्री आते जाते रहते हैं, सरकारें आती जाती रहती हैं। आपसे पहले कोई मुख्यमंत्री था, आपके बाद कोई मुख्यमंत्री होगा। आज जो शिक्षा मंत्री हैं उनकी जगह पहले कोई और था, कल कोई और आएगा।
जी
तो निश्चित तौर पर ये हमारे ऊपर है कि हमने इतिहास के अंदर अपना नाम कैसे दर्ज कराना है, जनता के सेवक के रूप में या जनता को लूटने वालों का साथ दे के या खामोश बैठ के हम कुछ ना करें।
बिल्कुल
क्या इस तरह का हम अपना सामने लेके आएंगे चेहरा? तो ये हमारी सरकार से, क्योंकि आज हम बहुत दुखी हैं इस निर्णय से, और हम ही नहीं प्रदेश के लाखों अभिभावक दुखी हैं, पूरा प्रदेश दुखी है।
जी।
तो निश्चित तौर पर इस पीड़ा को सरकार तक पहुंचाना, मुखिया तक पहुंचाना और इन जो ये आदेश हुए हैं इन आदेशों के ऊपर पुनर्विचार करना, सरकार को दोबारा निर्णय लेना पड़ेगा।
कुंवर साहब, फीस बढ़ोतरी की अगर बात की जाए, आप राज्य सरकार के शिक्षा मंत्री अरविंद पांडे कह रहे हैं कि जो लोग फीस नहीं दे पाते निजी स्कूलों में वो अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में पढ़ाए, ऐसा कहना है शिक्षा मंत्री अरविंद पांडे का।
ये भी देखा कि ये उनका, आप शिक्षा मंत्री हैं, आप प्रदेश के शिक्षा मंत्री हैं, आप एक ऐसे पद पे बैठे हुए हैं, आपको जनता ने इस शिक्षा विभाग में इसलिए बिठाया है कि आप जनता की सेवा करें, प्रदेश की शिक्षा नीति में सुधार लाए और प्राइवेट स्कूलों के द्वारा जो लूट हो रही है, जो अभिभावकों की जेब पे डाका डाला जा रहा है, आप उसे रोकने का काम करें।
जी जी हम्म जी
क्यों नहीं आप फीस एक्ट ला रहे हैं? क्यों नहीं आप अच्छी शिक्षा नीति बना रहे हैं? क्यों आप अपने आप को शिक्षा विभाग के पूरे मालिक की तरह, तौर तरीकों की तरह पेश कर रहे हैं और आप बार बार खुलेआम उन्हें लूटने की छूट दे रहे हैं?
हम्म
तो ये हमारे लोकतांत्रिक व्यवस्था में सरकार का काम नहीं होना चाहिए, जिसकी पूरे प्रदेश में निंदा हुई है।
जी
और हमें भी अच्छा नहीं लगा कि इस तरह का बयान और इस तरह की नीतियों को लेके आगे किस तरह से हम अपनी जनता को न्याय दे पाएंगे। वो सचमुच में हमारा मन बहुत दुखी है, क्योंकि आज हमें उम्मीद नहीं थी कि हमारी पार्टी की तरफ से एक ऐसा निर्णय आएगा जो कहीं सीधा ही जनता का अहित करता हुआ नजर आएगा।
हम्म कुंवर साहब, कुछ ऐसी वीडियोस, कुछ ऐसे कमेंट्स भी लोगों को आए, कहीं कहीं स्कूलों में, निजी स्कूलों में अभद्र व्यवहार किया गया अभिभावकों के साथ, तरह तरह की बातचीत की जा रही है, जो स्कूल के जो मालिक हैं और जो अध्यापक लोग हैं उनके साथ बदतमीजी की कुछ घटनाएं देखने को मिल रही है uttakhand में।
जब प्रदेश के अंदर फीस एक्ट ही नहीं है, अभिभावकों के हित की कोई ऐसी शिक्षा नीति ही नहीं है, तो ये प्राइवेट स्कूल वाले खुलेआम मनमानी क्यों नहीं करेंगे?
जी।
जब उनकी इस नीतियों के खिलाफ हाई कोर्ट से लेके supreme court तक जाने की हिम्मत हो जाती है, वहां जाके वो उन्हें पता है कि कल सरकार के पाले में गेंद आएगी तो हम जैसा चाहेंगे वैसा हम करा लेंगे, तो ऐसा तो 20 सालों से होता आया है।
जी।
तो ये अब जनता को बार बार बेइज्जत करना, जनता के मान सम्मान के साथ खिलवाड़ करना, अभिभावकों के मान सम्मान के साथ खिलवाड़ करना, ये अब अपनी हदें पार कर चुका है। अब तो निश्चित तौर पर इस लड़ाई को जो जिस तरह से लाखों अभिभावकों की जागरूकता ने आज इसे पूरे uttakhand में जन जन तक पहुंचा दिया, ये घर घर की लड़ाई बन चुका है। तो ये अब सोचने का विषय है और आप लोगों को सरकार से और माननीय मुख्यमंत्री जी से, माननीय शिक्षा मंत्री जी से भी ये संज्ञान लेना चाहिए कि ये ऐसा एक्ट आ कैसे गया।
जी। क्या लगता है राज्य सरकार इतने बड़े हो गए हैं कि वो माननीय न्यायालय का फैसला मानने के लिए भी तैयार नहीं है?
आपको पहले कहा कि हमने अपने मन की पीड़ा आपको बता दी, हमने लाखों अभिभावकों और छात्रों के मन की पीड़ा आपको बता दी।
जी।
अब ये सवाल आप उनसे पूछें और उनका उत्तर जनता के सामने आए तो ये प्रदेश हित के लिए भी और अभिभावकों छात्रों के लिए भी और शिक्षा नीति के हित के लिए भी एक बहुत अच्छा कदम होगा uttakhand के मीडिया का।
जी। जी।
तो ये अब uttakhand के मीडिया के ऊपर है कि वो प्रदेश हित में, प्रदेश की शिक्षा नीति के लिए आप किस तरह से आगे कदम बढ़ाते हैं।
जी। बिल्कुल सर, हम लगातार मुद्दे उठाते रहे, चाहे वो शिक्षा को लेकर हो, फीस बढ़ोतरी के मामले में हम लगातार पिछले जब से ये मामला लॉकडाउन का चला है हम लगातार दिखाते चले रहे हैं अपने दर्शकों को, क्या राज्य सरकार कर रही है, क्या आपके द्वारा जो याचिका दायर की गई उसके ऊपर पूरे लगातार हम कवरेज इसको लेकर के करते आ रहे हैं। कुंवर साहब, आखिरी सवाल ले लेते हैं आपसे, अभी क्या स्टेप, नेक्स्ट स्टेप क्या होने वाला है आप?
निश्चित तौर पर इन आदेशों के खिलाफ हम न्यायालय में गुहार लगाएंगे और जो ये हमारे 26 लाख से ज्यादा अभिभावकों और छात्रों के साथ धोखा हुआ है, तो निश्चित तौर पर इसके खिलाफ आवाज उठाना और विरोध करना एक हमारा लोकतांत्रिक अधिकार भी है।
जी। जी। जी।
और सबसे बड़ी बात जो आपके चैनल के माध्यम से हम ये बता देना चाहें कि आज हमारे लाखों भाजपा के कार्यकर्ताओं को भी ये दुख पहुंचा है और हमें भी दुख पहुंचा है कि इस आदेश से आपने फिर से खुली लूट की छूट दी है प्राइवेट स्कूलों को।
जी।
तो निश्चित तौर पर हमारा सरकार से निवेदन है कि इस पे पुनर्विचार करे और इस पे पुनर्विचार करके अभिभावकों और छात्रों को न्याय देने का काम करे।
जी।
बहुत शुक्रिया कुंवर साहब। ये इस वक्त nation one Facebook live में हमारे साथ बात कर रहे थे कुंवर जपेंद्र साहब, जो एक फीस जो एक्ट चला है उसके खिलाफ याचिका दायर की है, जो फीस मामले का निजी स्कूलों का लगातार मामला बढ़ता जा रहा है उसके खिलाफ याचिका दायर की, हाई कोर्ट में मामला supreme court तक गया। अब कहीं ना कहीं फिर जो राज्य सरकार ने एक शासनादेश जारी किया है उसमें निजी स्कूलों को फायदा होता दिखाई दे रहा है। उसके बाद कुंवर साहब का साफ कहना है कि अभी वो इसके खिलाफ हाई कोर्ट जाने की तैयारी दोबारा कर रहे हैं। उनका साफ कहना है कि सरकार को इस पर पुनर्विचार करना चाहिए और जो निजी स्कूल में फीस बढ़ाई है उस पर कहीं ना कहीं पूरी तरह से रोक लगानी चाहिए। आप देखते रहिए nation one. धन्यवाद।
पसंद आई वीडियो को शेयर करना ना भूलें और ज्यादा जानकारी के लिए लॉग इन करें www.nationone.tv पर। अधिक जानकारी के लिए आप हमें Twitter, Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो खबरों की ज्यादा जानकारी के लिए बने रहें nation one के साथ।